असलाम लेकुम बच्चो आज हम क्लास वोर की साइस के चैप्टे नमबर वन अपनी पहचान Understanding Ourselves के वारे में पढ़ते हैं इस बाप में हम सीखेंगे इनसानी जिस्म का तारुफ जिस्म के अहम हिस्से और उनके आफाल एक मशीन की तरह शकल एक इशारिया एक हमारे जिस्म के भी बहुत से हिस्से हैं इन हिस्सों को आजा ओगन्स कहते हैं आजा एक दूसरे से मिल कर काम करते हैं जिसकी वज़ा से हमारा जिस्म मुखतलिफ आफाल सर अन्जाम देता है जब हम आइना देखते हैं तो हमें अपने बहुत से आजा नजर आते हैं मसलन आँखें, कान, नाक वगएरा ये आजा बेरूनी आजा कहलाते हैं आईए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं इनसानी आँख आँख हमारी देखने में मदद करती है इनसानी आँखें के बारे में मजीद मालूमात के लिए किताब की तरफ चलते हैं आँखें देखने में हमारी मदद करती है हमारे अर्दगर्द बहुत सी खुबसूरत अशिया मसलन सबस बौदे, नीला आस्मान और रंग बेरंगी चीज़ें मौझूद है आँखों की मदद से हम ये खुबसूरती देखते हैं शकल एक इशारिया ती आईए अप आँखों के बारे में एक वीडियो देखते हैं जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि इस वीडियो में हम आँखों के देखने के बारे में बात करेंगे ओके, तो शुरू करते हैं इस सवाल से आँखें क्या हैं? वेल, आँखें आपकी बाड़ी का हिस्सा या और्गन हैं? बिल्कुल सही सुना आपने आईबॉल आपकी बाड़ी का और्गन है ये बात मुझे तो बहुत हिरां कुन और बहुत इंट्रेस्टिंग लगी है आपका क्या ख्याल है? चले, अब अगला सवाल आपकी आँखें क्या काम करती हैं? सोचे सोचे, आप ये कर सकते हैं आपने बिल्कुल सही सोचा शाबाज, आपकी आँखें इर्द गिर्द की चीज़ें देखने में मदद करती हैं आपकी आँखें टिशूस का स्पेशल ग्रुप है जो देखने में मदद करता है इन फैक्ट, आप अभी भी अपनी आँखें ही इस्तमाल कर रहे हैं ये वीडियो देखने के लिए ओके, तो अब आपकी आँखें स्क्रीन पर क्या देख रही हैं? मुझे तो ये एक बहुत ही प्यारा सा पपी लग रहा है एक रिव्यू करते हैं आँखें स्पेशल ग्रूप आफ टिशूज हैं हम आँखों के जरीए इर्द गिर्द के चीज़ें देखते हैं चलिए, अब वापस में इस डियने की तरफ चलते हैं अब हम इनसानी कान के बारे में बन्यादी मालूमात लेते हैं कान इयर्स स्कूल का वक्ट खत्म होने पर जब घंटी बच्चती है तो हम खुश होकर घरों को जाने के लिए अपने स्कूल के बस्ते बंद करना शुरू कर देते हैं क्या आपने कभी गौर किया है कि हमारे जिसम का वो कौन सा हिस्सा है जो हमें आवाजें सुनने में मदद देता है कान कान ऐसे आजा हैं जो हमारी इर्द गिर्द की आवाजें सुनने में मदद देते हैं शकल एक इशार्या चार दान्त हमारी बॉड़ी का एक एहम हिस्सा है दान्तों की दो बुन्यादी एक्साम है आईए देखते हैं दूद के दान्त, मिल्क टीथ, मुस्तकिल दान्त, पर्मिनन टीथ दान्त, टीथ दान्त हमारे जिसम का एक एहम हिस्सा है उनकी मदद से हम अपनी खुराग को चबाते हैं शकल एक इशारिया पांच अपने मूँ में मौजूद दांतों को गिनें और उनकी तादाद बताएं दांतों के दो सेट होते हैं इन में से एक सेट दूद के दांतों का है, जबके दूसरा सेट मुस्तकिल दांतों का है। दूद के दांत छे महीने की उमर में जाहर होना शुरू हो जाते हैं। आम तर पर तीन साल की उमर में इनकी तादाद 20 होती है। शकल 1.6 सरगर्मी 1.2 अपने दोस्तों के बारे में दर्ट जैल डेटा इकठा करें दोस्त का नाम और किस उमर में पहला दान्त गिरा मस्तकिल दान्त पर्मनेंट टीथ पांच से छे साल की उमर में दूद के दान्त करना शुरू हो जाते हैं इनकी जगा मुस्तकिल दान्त ले लेते हैं जिनकी तादाद 32 होती है शकल 1.6 सरगर्मी 1.3 दी गई शकल को गोर से देखें बचे के दान्तों को क्या हुआ है और इसकी वज़ा क्या है क्या आप जानते हैं? चीन में हर साल लोग अपने दान्तों से प्यार करें का दिन मनाते हैं दान्तों के मुख्लिफ अक्साम के बारे में जानने के लिए ये विडियो देखते हैं How Teeth Grow क्या आप जानते हैं कि छोटे बच्चों के मुओ में कोई दान्त नहीं होता? हमारे प्राइमरी या बेबी टीथ हमारे पैदा होने से पहले ही उग जाते हैं लेकिन हमारे पहले प्राइमरी टीथ तब तक गम से बाहर नहीं आते जब तक हम 6 या 7 महीने के नहीं हो जाते जब तक हम 3 साल के होते हैं सारे प्राइमरी दान्त निकल आते हैं और ये हमें नजर भी आते हैं या शायद इनका कुछ हिसा हमें नजर नहीं आता इमाजन करें आप एक्स्ट्रेवियन देख सकते हैं तो ये आपके दान्तों का व्यू है ये देखें इनकी पॉइंटी रूट्स हैं हमारे प्राइमरी टीथ बहुत एहम होते हैं और इसी लिए हमें इनकी बहुत देख भाल भी करने शाहिए लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे मुँ में सिरफ यही दान्त नहीं होते हैं हमारे पर्मनेंट टीथ गम के निचली साइट पर मौझूद होते हैं और इनका सिरफ टॉप और क्राउन ही बनता है इनकी रूट्स बाद में डवालप होती हैं बेबी टीथ पर्मनेंट टीथ के लिए जगा रखे होते हैं जैसे जैसे हम बड़े होते हैं पर्मनेंट डान्त आइस्ता आइस्ता उगते हैं और बेबी टीथ की जगा ले लेते हैं जब हम 6 साल के होते हैं हमारे पहले permanent molars मूँ की back side पे निकल आते हैं ये बात याद रखें कि permanent teeth इन molars की आने से पहले नहीं गिरते हैं बिल्कुल इसी वक्त सामने के permanent teeth भी उगना शुरू कर देते हैं क्या आपने अपने किसी दोस का दान हिलता हुआ या गिरता हुआ देखा है primary teeth इसलिए गिर जाते हैं क्योंकि इनकी जड़ें हलकी होती है इसलिए जब primary teeth गिरता है तो इसकी जड़ छोटी और खोकली होती है जब हम 14 साल के होते हैं तो second molars और दूसरे permanent dant ओगाते हैं और ये हमारे मूँ में नजर भी आते हैं तमाम primary teeth अब रिप्लेस किये जा चुके हैं 8 incisors, 4 canines, also called cuspids 8 premolars, also called bicuspids 12 molars, including 4 wisdom teeth, whereas children have 20 teeth All 8 of our incisor teeth are located in the front part of our mouth We have 4 of them in our upper jaw and 4 in our lower jaw They have sharp edges that help us bite into food Whenever we sink our teeth into something, such as an apple We use our incisor teeth The very first teeth we grow are incisors, appearing when we are around 6 months old Canines are 4 teeth which sit next to the incisors We have 2 canines at the top of our mouth and 2 on the bottom Canines have a sharp, pointy surface for tearing food Canines are also called cuspids Premolars are 8 in number and sit next to your canines There are 4 premolars on top and 4 on the bottom Premolars are bigger than canines and incisors They have a flat surface with ridges for crushing and grinding food into smaller pieces To make it easier to swallow Baby molar teeth are replaced by adult premolars Infants and young children do not have premolars Because these teeth do not start to come in until around age 10 Molars are 12 in number and are our biggest and strongest teeth We have 6 on the top and 6 on the bottom The large surface area of your molars helps them grind up food When you eat, your tongue pushes food to the back of your mouth Then, your molars break up the food into pieces small enough for you to swallow You recall which type of teeth are the first ones we grow You recall last time in December हडियों के बारे में जानने के लिए पहले किताब से मताला करते हैं हडियां बोन्स शकल एक इशारिया साथ को देखें ये हमारे जिस्म की मुख्तलिफ हडियां हैं जो हमारे जिस्म की साख्त बनाती हैं हम इस साख्त को धांचा यानि स्केलेटन कहते हैं इनसानी जिस्म में हडियों की तादाद दो सोचे है धांचे की हडियां हमारे जिस्म को सहारा देती हैं हडियां हमारे जिस्म की शक्ल सूरत को बढ़कर रा रखती है धांचा हमारे जिस्म के नर्मों नाजुक हिस्सों की हिफाज़त करता है मसलन पस्लियां हमारे दिल की हिफाज़त करती है हमारे दिमाग की हिफाज़त धांचे का कौन सा हिस्सा करता है हडियों को जोडों के जरीए मजीद सहारा मिलता है human body में जोड कितनी तरह के होते हैं आईए जानते हैं जोड, joints हमारे जिसम में जहां एक हडी दूसरी हडी से जोडी होती है उसे जोड यानि joint कहते है जोड हरकत करने में मदद देते हैं कुछ जोड आपस में जुड़े होते हैं और हरकत नहीं कर सकते मिसाल के तौर पर हमारी खोपड़ी के जोड कुछ जोड कम हरकत कर सकते हैं मसलन हमारी रीड की हडी के जोड और कुछ जोड बहुत जादा हरकत करते हैं मसलन कोहनी और घुटने के जोड वगेरा, शकल एक इशारिया नौ, सरगर्मी एक इशारिया चार, दीगई शकल में जोडों की शिनाख्त करें और उन में मुख्तलिफ रंग भरें, आईए अब मसल्स के बारे में जानते हैं, पठे, मसल्स, पठे हमारे जिसम में बहुत से आ शकल एक इशारिया दस, पठों की मदद से जिसमानी हरकत, मूवमन्ट अफ आर बाडी बाइ मसल्स, पठे सुकर और फैल सकते हैं, हड़ी पठों के साथ जुड़ी होती है और पठे सुकर कर या फैल कर हड़ी को हरकत देते हैं, जब दमाग से कोई भी पगाम पठों को मिल पठे सुकरते हैं और अपने साथ जुड़ी हुई हड़ी को उपर की तरफ उठाते हैं, शकल एक इशारिया 11, इसके बाद पठे फैल जाएंगे और अपनी अस्ती हालत इख्यार कर लेंगे, इस तरह आप अपनी किताब या दूसरी अश्या को उठा लेते हैं, क्या आप हमारे जिसम में 600 से जाइद पठे हैं, उमीद है कि आपको आँखों, कान, दांतों, हडियों, जोडों और पठों के बारे में बुनियादी मालूमात हासिल हो गई होगी कि BTS ॵा लेता रंपवियोड़acine से जाहर वमीदों कि कि आपको आपको कि यूब अपर आपको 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 कान दो कृट्प अब हम इस टॉपिक से मतलका एजुकेशनल गेम या सिमलेशन देखते हैं इंग जानरों के दांत मिसिंग हैं उपर दिये गए दांतों के सेट में से सही सेट को ड्राग करें और इट के बटन पर क्लिक करें आपको क्या लगता है कौन सा दांतों का सेट कौन से जानदा के लिए सही के लिए अब हम एक और एजुकेशनल गेम या सिमलेशन देखते हैं मुझे उमीद है कि आपको एंसिमुलेशन से टॉपिक के वारे में सब समझा दे होगी आईए अब हम कुछ सवाला के जवाब सोचते हैं एक और सवाल को देखते हैं ये दांतों के सेट बिल्कुल सही है अब हम अगले लेक्चर में मिलेगे तब तक के लिए आपने बिल्कुल सही गेस किया है स्क्रीन के टॉप पर दी गई इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़े और दांतों के सेट का सही से मौईना करें मैकनिफाइंग ग्लास पर क्लिक करें और ये देखें कि किस तरह इंसानों शेर और भेड के दात खौराक के लिए बनी हैं कार्णिवोर्स हर्डिवोर्स ओम्निवोर्स क्या आप शेर और भेड के दातों में फट कर सकते हैं इस फट को अपनी नोट्बुक में लिखें इस simulation में मुख्तलिफ बैरूनी body parts को लेबल करते हैं nose, mouth, hair, eye, ear बहुत खूब अब अगले लेबल की तरफ चलते हैं level 2, leg, foot, hand, head, neck, arm, shoulder Congratulations! आपने external body parts की ये game भी बहुभी मुकमल कर ली अब हम इस topic से मतलका educational game या simulation देखते हैं इंग जानवरों के दान्त missing हैं उपर दिये गए दान्तों के set में से सही set को drag करें और eat के button पर click करें आपको क्या लगता है? कौन सा दान्तों का set कौन से जानदार के लिए सही है? अब हम एक और educational game या simulation देखते हैं मुझे उमीद है कि आपको in simulation से topic के वारे में सब समझा देखते हैं आईए अब हम कुछ सवालाग के जवाब सोचते हैं एक और सवाल को देखते हैं ये दान्तों के set बिल्कुल सही है अब हम अगले lecture में मुलेगे तब तक के लिए अलाराम पर्स आपने बिल्कुल सही guess किया है स्क्रीन के टॉप पर दी गई instructions को ध्यान से पढ़े और दान्तों के set का सही से मौईना करें Magnifying Glass पर क्लिक करें और ये देखें कि किस तरह इंसानों, शेर और भेड के दान्त खुरा के लिए बनी हैं Carnivores Herbivores Omnivores क्या आप शेर और भेड के दान्तों में फ़र्ट कर सकते हैं इस फ़र्ट को अपनी notebook में लिखें Core Educational Game या Simulation देखते हैं Body Parts इस simulation में मुख्तलिफ बैरूनी Body Parts को लेबल करते हैं Nose Mouth Hair Eye Ear बहुत खूप अब अगले लेवल की तरफ चलते हैं Level 2 Leg Foot Hand Head Head Neck Arm Shoulder Congratulations आपने External Body Parts की ये गेम भी बाखुबी मुकमल कर ली मुझे उमीद है कि आपको N Simulation से Topic के वारे में सब समझा गई होगी आइए अब हम कुछ सवलात के जवाब सोचते हैं एक और सवाल को देखती हैं मैं उमीद करती हूँ आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा अब हम अगले लेक्चर में मिलेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिज तक किस्वारे में में मुझाए तक कि वाद्स बाईए झाल झाल